खबर 12 बज़े में बढ़ेंगे आगे और लखनाव से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते चले लखनाव मौज रखे इसमें पुलिस का खुलासा अम्रतक युप्ति का पड़ोसी थे आरोपी निकला है ये जानकारी पुलिस के द्वारा दी गई है सूप्यान नाम की युवक ने घतना को अंजाम दिया था और पुलिस की पांच टी में इस पूरे बामले को लेकर जांच कर रही है और आरोपियों की तलाश में जुटी हुई ये डेर साल से युप्ति से करना चाहता था दोस्ती पुलिस का ये बयान सामने आया है युप्ति को आरोपी सूप्यान ने दिया था मोबाईल तो आपको बताते चले इस पूरे बामले को लेकर पुलिस आक्शन में है और बड़ी खबर इस वक्त की लखनव से लखनव मुद्र केस में पुलिस का ये बड़ा खुला सा मितक युप्ति का पडोसी था आरोपी सूप्यान नाम के युवक ने इस पूरे बारदात को अंजाम दिया है पलाल इस पूरे बामले को लेकर पुलिस ने पांच तीमों का गठन कर दिया है और आरोपी की तलाश की जा रही है आपको बताते चले सूप्यान समेथ पूरा परिवार इस वक्त फरार है कि मा जोकी वादिनी है उनके द्वारा दी गई लिखित तहरी के आधार पर थाने पर मुकदमा अपरात संक्या दो से कथिस बटा दो हजार बाइस अंतरगा धारा 302 आईपीसी वा तीन बटा पांच उत्तरपदे धर्म संपरिवर्तन प्रतिशेद अधिनियम बनाम सूफियान पुत्र मुहमद राजू निवासी बसंकुझ कॉलनी थाना दुबगगा लखनो पंजिकरत किया गया है आरोपी की गिर्फतारी है तू हमारी टीमें पांच टीमें गठित कर दी गई है और देख अबडेट के साथ समबादा था विनाश बारे साथ जुड़के सीधा उनका रुक करेंगा विनाश देखे पुलिस ते पांच टीमों का गठन कर दिया कैसे कारवाई की जा रही है पुलिस के तरफ से देखे खर शाम की वारदात है और उसके बाद से ही पुलिस लगातार सुफियान और उसके परिवार के लोगों को तलाश रही है आलाखे जो मुकेदमा धर्श किया गया है उसमें नामजद सिर्फ सुफियान को बनाया गया है और पुलिस ने इसमें हत्या और जबरन धर्म परिवर्तन का दबाव बनाने का मुकदमा दर्च किया है चुकि देखा जाए तो यूपी में कुछ समय पहले ही इससे संबंदित कानून भी बनाया गया था तो उन्हीं धाराओं के अंतरगा तब सुफियान के खिलाब मुकदम कर रहा था और ना सिर्फ शादी का दबाव बना रहा था पलकि वह यह भी बोल ला था कि पहले तुम अपना धर्म परिवर्तन कर और उसके बाद हम दोनों शादी करेंगे तेकि इसमें एक महत्तपूर्ण और गंफीर आरोप सुफियान के परिवार के ऊपर बीए क्यूंक परिवार का रंजना आरोप काफी गंभीर है दाकि उन आरोपों के आधार पर ही पुलिस के पास जो तहरीर आई थी परिवार की उस तहरीर के आधार पर मकदमा दर्श कर लिया गया है कि कई गंभीर धाराओं में और अब पुलिस सुफियान को तलाश रही है और जिसके देखी कि परिवार के तरफ से कोई कंप्लेइन पुलिस को नहीं किया गया? विवेशना रही है, चानबिन रही है, उसमें पुलिस ने सापतोर पर कहा कि पिछले डेर्ड सालों से सुफियान निधी से दोस्ती करना चाहता था और जैसा कि परिवार का आरोप है कि सुफियान परिशान करना था अलाकि पुलिस का जो बयान आया है जुएंट से पी उश् दिन पहले ही सुफियान ने उस लड़की को एक मोबाइल भी दिया था और उसी बात की जब जानकारी पेडित परिवार को लगी यानि की निधी के घरवालों को लगी तो वे उसकी शिकायत लेकर सुफियान की मताब पिदा के पास गय थे लेकिन तब बात और बिगड़ ग गई हाला कि उस घटना की सुचना जैसे ही पुलिस को लगी चुकि देखिये मामला दो धर्मों से जुड़ा हुआ था क्योंकि लड़का जो है मुस्लिम धर्म से है और लड़की जो है हिंदू है तो वैसे में इस घटना के बाद पूरे इलाके में कह सकते है कि थोड़ी त लगातार काई इलाकों में दबिश भी दे रही है सर्विलांस की भी मदद ली जा रही है ताकि जल्द से जल्द मुख्या आरोपी सुफियान को गिरफतार किया जाए क्योंकि देखिए इसमें सबसे अहम बात यह है कि जो पीडित परिवार है बार बार इंसाफ की गुहार लगा रहा है और पीडित परिवार की यहीं मांग है कि इस तरीके से निधी की हत्या की गई है उसके बाद जो आरोपी है जो दोशी है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए वाकर अविनाश देखिए इस मामले के सामने आने के बाद से पूरा माहौल गर्म है और जिस तरह से डिप्टी सीम का बयान सामने आया उन्होंने भी आदेश दिया कि इस पूरे मामले पर कारवाई होगी तो क्या कुछ आदेश सरकार के तरफ से दिया गया इस पूरे मामल हैं जो भी दोशी हैं उनकी सबसे पहले गिरफतारी होनी चाहिए क्योंकि पीडित परिवार का जो आरोप है संगीन है और देखिए रंजना एक बात बहुत ही मत्वकूर है क्योंकि ऐसे जो मामले हैं पुरे उत्तर परदेश में हलाकि अब ऐसे मामलों में कमी जरूर आई है लेकिन पहले ऐसे बहुत मामले देखे जाते थे कि जब कोई विशेश समुदाय का जो लड़का होता था वो किसी लड़की से शादी करता था बाद में जबरन धर्म परिवर्तन का दवाव बनाया जाता था और शायद यहीं वज़ा रही कि कुछ साल पहले योगी सरकार न पनाने के पीशे मकसद यहीं था की जो ऐसे मामले हैं ऐसे मामलोंव पर रोक लगाईा जाए और जो लब जिहाद की जो एक प्रकेटी है उसको क्योंकि चाहें हम लखनों की बात करें फिर तमाम ऐसे जिलों की बात करें क्योंकि आपने देखा कि पहले ऐसे तमाम मामले सामने आते थे एक्रोची पुलिस इस मामले में सक्त है, सरकार सक्त है और पुलिस की यही कोशिच है कि जो मुख्या रोपी है जल से जल वो गिरफतार हो और उसके लिए पुलिस लगातार लखनव के कई इलाकों में दबिश भी दे रही है चली अविराश इंतबाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप नजर बनाए रखे तो देखे इस पुरे मामले को लेकर लगातार कारवाई की जा रही है और अब पांच टी में गठित कर दी गई है जो की अब इस पुरे मामले को देख रही है और आरोपियों की तलाश में जुती हुई है इस घटना के बाद से सुफियान और सुफियान का पुरा परिवार फरार है जो घर है घर में तला लगा हुआ है हलाकि इसमें महत्वपूर बात ये है कि जो मृतका का परिवार है वो सीधे तोर पर ये आरोप लगा रहा है कि पिछले 15 दिनों से उसकी बेटी को सुफियान नाम का ये लड़का परिशान कर रहा था जबरन शादी करने का दबाव बना रहा था और ना सिर्फ जबरन शादी करने का दबाव बना रहा था बलकि उसका ये भी कहना था कि पहले अपना धर्म परिवर्तन करो, यानि कि अपना धर्म चेंज करो और उसके बाद शादी करो. पिडित परिवार है, उसका आरोप है कि वहाँ पर कुछ संभावता कहा सुनी हुई, उसके बाद सुफियान ने उसको धक्का दे दिया, जिसके बाद लड़की नीचे गिरी, हलाकि बाद में उसको होस्पिटल में एडमिट कराया गया, लेकिन उसको बचाये नहीं जा सका. मृतका की बहन, उनका ये आरोप है कि जो आरोपी का परिवार है, उन्होंने भी कहा कि आप लोग शादी कर दीजिए, और उससे पहले आप धर्म चेंज कराये, हलाकि ये काफी गंभीर आरोप है, बहुत ही महतुपून जिस तरीके से ये वारदात होई है, हलाकि उसके बा लाकों में लगातार दबिश दे रही है, वीडियो चनल समय सिंग के साथ, अविना आश सिंग, नुजी स्टेट लखना, लखनों की दुबग्गा में जबरन धर्मे परिवर्तन का मामला सामने आया, विशेश समुदाई के लड़की पर एक लड़की को छट से नीचे फेक हों किया है, इस मामली में यूपी के डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने कहा कि प्रदेश में ऐसी हरकतों को बरदाश्ट नहीं किया जाएगा, ऐसी कार्रवाई की जाएगी कि पुष्टे याद रखेंगी इसमें कड़ी कारवाई होगी और इस प्रकार के सभी लोगों को चिन्नित करने के लिए पुलिस पसासन से कहा गया है कि सभी अपने पुलिस इंस्पेक्टर से जो बीट के इंचार्ज हैं, बीट के सिपाई हैं, उनसे जानकारेक्त करें, किसी भी किमत पर ऐसी हरकतों को हम यूपी में बरदार्श नहीं करेंगे, हम कड़ी कारवाई करेंगे और इसी कारवाई करेंगे कि उनकी पुस्ते भी याद करेंगे